कज़न से, अलarti डिखा फो भी लियमें सडक पर हुई बगावर, सपा विधायक और कोत्वाल में हुई नोग छोग, रेल्वे स््टेशन के बाहर शाइ वोल्टेज ड्रामा, यह नसारा है बलिया रेल्वे स्टेशन के बाहर का, जहां नेता जी और कोतवाल के बीच जमकर नोग जोग हुई आईए आपको बताते हैं आखिर क्यूं सड़क पर हाई बोल्टेज ड्रामा हुआ स्टेशन के बाहर पार्किंग को लेकर सपा विधायक संगराम सिंग यादव और कोतवाल पर्भारी के बीच विवाद हुआ नोग जोग का ये वीडियो वहां मौजूद एक शक्ष ने अपने कैमरे में कैद कर लिया जिसके बाद ये तस्वीरे सोशल प्लाटफॉर्म पर वाइरल हो गई मामले ने तूल पकड़ा तो जांच के आदेश दी दिये गए इस मामले की जांच पुलिस उपादिक्षक को सौपी गई है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कैसे लोगों की भीड इखटा है और साथ ही भारी संख्या में यूपी पुलिस के जवान भी मौजूद हैं अपर पुलिस अधिक्षक दुर्गा परसाथ दिवारी के मताबिक बलिया जिले के फेफना विधानसाबा शेतर से विधायक संग्राम सिंग यादव और बलिया शेहर कोतवाली के प्रभारी प्रवीड कुमार सिंग के बीच रेल्वे स्टेशन के सामने वाहन खड़ा करने को लेकर तीखी बहस बाजी हुई दावा किया जा रहा है कि विधायक संग्राम सिंग्यादव के बेते ने गुरुवाल शाम को अपनी लगजरी गाड़ी रेल्वे स्टेशन के सामने पुलिस पिकेट से सटा कर खड़ी कर दी थी जब पुलिस ने इसका विरोग किया तो सपाविधायक और कोतवाल के भी तीखी बहस बाजी कुई